आपकी सिटी में अभी 5G launch हुआ है या नहीं हुआ और क्या प्रोग्रेस चल रही है, वही हम बात करेंगे इस वीडियो में। Unofficial 5G launch detail in your city के बारे में। और वो बात करें हम Jio True 5G network की या हम बात करें Airtel 5G प्लस की। सबसे पहले चलते हैं Jaunpur U.P. यहाँ पे बात की जाए तो मेन सिटी पूरी तरीके से दोनों नेटवर्क Airtel और जियो दोनों से फर्स्ट क्लास वर्क कर रही है। आउटर में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है जहाँ पे आपको बात की जाए तो 5G network proper नहीं मिले, बट यह है मेन सिटी पूरी तरीके से कवर है। चलते हैं Ballia उत्तर प्रदेश, जहाँ पे बात करी जाए तो मेन सिटी पूरी तरीके से अवेलेबल है Airtel 5G और Jio True 5G दोनों से, लेकिन आउटर में आप जैसे ही थोड़ा सा बाहर निकलते हैं तो वहाँ पे आपको नेटवर्क प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो अभी एक्सपेंड किया जा रहा है और स्पेशली बात करी जाए तो आपको थोड़ा सा और टाइम लगेगा प्रॉपर स्टेबिलिटी नेटवर्क थोड़ा सा आउटर में। और बात करें Medinipur वेस्ट बंगाल में, जहाँ पे बात करी जाए तो मेन एरिया में तो अवेलेबल है, लेकिन जैसे ही आप थोड़ा सा आउटर में जाते हैं तो सेम प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिलती है। 5G network ड्रॉपनेस बहुत ज़्यादा रहता है। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए। यहाँ पे हम सिर्फ सिटी के बारे में बताते हैं, बट आप डायरेक्टली हमें WhatsApp पे कॉन्टैक्ट करते हैं, जहाँ पे आप एग्जैक्ट हैं पिन लोकेशन पे, हम आपको वो बताते हैं कि आपके एरिए में जो आप पार्टिकुलर एरिया यूज़ कर रहे हैं वहाँ पे प्रॉपर तरीके से अभी 5G आया है या नहीं आया, कौन सी कंपनी का, वो भी हम डिटेल आपको प्रोवाइड करवा देते हैं। WhatsApp नंबर पर कांटेक्ट जरूर कीजिएगा। और चलते हैं सीधे उड़ीसा में, जहाँ पे Bhanjanagar में जियो इंस्टॉलेशन फेज और टेस्टिंग कर रहा है, मतलब जहाँ जहाँ टेस्टिंग स्टार्ट हो गई होगी तो आम लोगों को मिलना शुरू हो जाता है 5G network, और जिन लोगों के पास जियो वेलकम ऑफर है तो वो यूज़ कर पाते हैं। लेकिन जियो में थोड़ी सी परेशानी ये भी आती है, जो ऑलरेडी 4G चला रहे हैं, 5G mobile phone है, सब कुछ टर्म्स एंड कंडीशन, आपको जियो वेलकम ऑफर नहीं मिला है तो मतलब यह है कि आप अभी 5G नेटवर्क में मतलब बात की जाए तो 4-5 दिन नहीं रहे, तो एक डेढ़ हफ्ता लग जाता है। लेकिन जो ऑलरेडी जिन्हें वेलकम ऑफर मिल चुका है वो कंटिन्यू यूज़ कर रहे होंगे, सेकंड मोबाइल में नहीं आ रहा होगा, तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है, हफ्ते डेढ़ हफ्ते में ठीक हो जाती है, तो थोड़ा सा वेट करना है। और बात करें Airtel तो अभी मतलब अपने नेटवर्क को एक्सपेंड कर रहा है, लेकिन जहाँ जहाँ एक्सपेंड कर रहा है, टेस्टिंग कर रहा है, तो वहाँ पे आपको तुरंत Airtel 5G मिलना शुरू हो जाएगा। बात करें Haryana में Gharaunda, जहां पे मेन हाईवे पे आपको देखने के लिए मिलता है, Airtel अपने नेटवर्क को एक्सपेंड कर रहा है, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि हाईवे तो Jio True 5G नेटवर्क की बात करें या Airtel 5G नेटवर्क की बात करें प्रॉपर ही है, लेकिन थोड़ा सा इनसाइड सिटी के अंदर चलते हैं, क्योंकि हाईवे से मूव ऑन हो रहा है तो वहाँ पे फर्स्ट क्लास है, लेकिन जैसे ही आप इनसाइड करते हैं सिटी तो वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम है कुछ कुछ एरियो में, लेकिन मैक्सिमम एरिया में आपको मिल रहा है। बाकी Airtel और जियो दोनों कंटिन्यू एक्सपेंड कर रहे हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको मतलब टोटल प्रॉपर तरीके से 5G नेटवर्क मिलने लगेगा। बात करें Sultanpur उत्तर प्रदेश की, जहां पे बात की जाए तो Airtel 5G अवेलेबल है, लेकिन जियो कुछ लिमिटेड एरियो में अपने नेटवर्क को एक्सपेंड कर रहा है, तो उम्मीद है इस महीने में वो भी प्रॉपर ठीक हो ही जाएगा।
बात करें अंडमान निकोबार की, पोर्ट ब्लेयर में, जहां पे Airtel 5G तो प्रॉपर तरीके से वर्किंग में है और लोग यूज़ भी कर रहे हैं वहां पे, लेकिन जियो अभी अपने नेटवर्क को टेस्टिंग और एक्सपेंड कर रहा है, तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है। चलते हैं shirdi sai baba maharashtra में, जहां पे बात की जाए तो जियो तो अवेलेबल है, लेकिन Airtel अपने 5G नेटवर्क को एक्सपेंड कर रहा है। चलते हैं उत्तर प्रदेश Mau में, जहां पे आपको दोनों नेटवर्क प्रॉपर तरीके से डन देखने के लिए मिलते हैं कि Mau में पूरी अच्छी तरीके से, बहुत ज़्यादा आउटर में जाएंगे तो अब आपको 5G नेटवर्क प्रॉब्लम होगी, लेकिन मेन सिटी में आपको फर्स्ट क्लास मिल रहा होगा। चलते हैं रईस जम्मू एंड कश्मीर में, जहां पे दोनों ही नेटवर्क अवेलेबल नहीं है, वहां पे अभी आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा मतलब बात करी जाए तो कटरा में तो अवेलेबल है, लेकिन तब आप वहाँ पे जाते हैं रईस में, वहाँ पे थोड़ा सा डिस्टेंस भी है, तो शायद इसलिए एक्सपेंड चल रहा हो। और चलते हैं Kishtwar में, जम्मू कश्मीर में Kishtwar, तो वहाँ पे आपको दोनों ही नेटवर्क अवेलेबल मिलते हैं, लेकिन एक्सपेंड हो रहे हैं। तो अभी जिन लोगों को जियो वेलकम ऑफर मिल चुका होगा तो उनके लिए तो प्रॉपर है, लेकिन जिन्हें नहीं मिला तो उन्हें अभी 4G ही मिल रहा होगा। और Airtel भी साथ साथ वर्क कर रहा है, तो आपका 4G से 5G तुरंत ही हो जाता होगा, लेकिन लिमिटेड एरिया में थोड़ा सा टाइम लगेगा प्रॉपर 5G नेटवर्क को एक्सपेंड होने में। और चलते हैं Raghunathpura हिमाचल प्रदेश में, जहां पे टेस्टिंग चल रही है दोनों ही नेटवर्क की, मतलब यह है कि एक्सपेंड भी कर रहे हैं टेस्टिंग और टेस्टिंग के दौरान ही आपको 5G नेटवर्क मिलना शुरू हो जाते हैं। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 15-20 दिन में लगता है कि आपको 5G नेटवर्क मिलना शुरू हो जाएगा। Airtel का तो मिल भी रहा होगा, लेकिन जियो में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, वो कुछ टाइम के बाद आपको प्रॉपर मिलेगा। तो आज की रिपोर्ट तो यही थी, बट आप कमेंट जरूर कीजिएगा, रेगुलर कमेंट करते रहिए, आपके सिटी आपके एरिया में हम रेगुलर वीडियो लेके आते रहते हैं। ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।